इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा कि हम लोग किस तरीके से Virtual Box को अपने Windows 11 के कंप्यूटर में डाउनलोड करेंगे एंड फिर उसको इंस्टॉल करेंगे। पहले मैं आपको एक Virtual Box के बारे में एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दे दे रहा हूं। अगर आप Virtual Box के बारे में नहीं जानते हैं तो Virtual Box एक basically open source free software है। ये क्या करता है कि हमारे कंप्यूटर में वर्चुअलाइजेशन क्रिएट करता है, जिसके थ्रू हम लोग क्या कर सकते हैं कि अपने कंप्यूटर में बहुत सारे ऑपरेटिंग सिस्टम को एक साथ चला सकते हैं। जैसे कि आपको मैं बता दे रहा हूँ, अभी फिलहाल आप लोग देख सकते हैं कि मेरे कंप्यूटर में ये Windows 11 इंस्टॉल है एंड अपने कंप्यूटर में मैं Virtual Box को इंस्टॉल कर लूंगा तो उसके बाद क्या होगा कि मैं अपने कंप्यूटर में एक साथ कई ऑपरेटिंग सिस्टम को यूज कर सकता हूं, लाइक विंडो 10, काली लिनक्स, पैरट, उबंटू। मतलब कि जैसे मैं Virtual Box को इंस्टॉल कर लूंगा तो उसमें मैं बहुत सारे दूसरे ऑपरेटिंग सिस्टम को भी चला सकता हूं एक साथ। लाइक मैं Windows 11 को भी यूज कर सकता हूं एंड उसी टाइम जो दूसरा ऑपरेटिंग सिस्टम है विंडो 10, काली लिनक्स, उन सबको भी यूज कर सकता हूं मैं। तो Virtual Box को अपने कंप्यूटर में डाउनलोड और इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि अपने कंप्यूटर में गूगल क्रोम को ओपन कर लेंगे। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं मेरे स्क्रीन पे कि मैं अपने कंप्यूटर में गूगल क्रोम ओपन कर लिया हूँ। एंड उसके बाद हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि यहाँ पे हम लोग Virtual Box लिख के सर्च करेंगे। तो जो मैं यहाँ पे लिख के सर्च कर रहा हूँ वही सेम चीज आप लोग यहाँ पे लिख के सर्च कर लेंगे, Virtual Box. तो आप लोग यहाँ मेरे स्क्रीन पे देख सकते हैं कि जैसे मैंने Virtual Box लिख के सर्च किया तो जो Virtual Box की वेबसाइट है H T T P S W W W dot virtual box dot O R G यहाँ पे आ गई है, Oracle V M Virtual Box. तो आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि Oracle V M Virtual Box पे क्लिक करके जो Virtual Box की ऑफिशियल वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगी। आप लोग देख सकते हैं कि Virtual Box की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो गई है। एंड अब हमें क्या करना है कि Virtual Box को अपने कंप्यूटर में डाउनलोड करके इंस्टॉल करना है। तो डाउनलोड करने के लिए आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि आपको लेफ्ट साइड में यहाँ पे डाउनलोड बटन दिखेगा, तो आप लोग इसी डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप लोग यहाँ डाउनलोड बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे देखिए आपका ये डाउनलोड पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप लिखा हुआ भी देख सकते हैं Download Virtual Box. And नीचे इसका जो जितना भी प्लेटफॉर्म के लिए है, मतलब कि विंडो के लिए, मैक ओएस, एप्पल कंप्यूटर के लिए, लिनक्स कंप्यूटर के लिए, आपको सारे ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएंगे। तो जो भी आप कंप्यूटर यूज कर रहे हैं उसी अकॉर्डिंग डाउनलोड करेंगे। तो फिलहाल आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं विंडो कंप्यूटर यूज कर रहा हूँ, तो मैं क्या करूंगा कि विंडो वर्जन को डाउनलोड करूंगा। फिर से मैं गूगल क्रोम में आ जा रहा हूँ एंड यहाँ पे देख सकते हैं ये विंडो होस्ट है। तो मैं क्या करूंगा कि Virtual Box को डाउनलोड करने के लिए विंडो होस्ट पे क्लिक करूंगा। अगर आप लोग एप्पल का कंप्यूटर यूज कर रहे हैं तो यहाँ मैक ओएस पे क्लिक करके, इंटेल होस्ट पे क्लिक करके एप्पल वालों के लिए डाउनलोड करेंगे। अगर आप लोग लिनक्स कंप्यूटर यूज कर रहे हैं तो यहाँ लिनक्स पे क्लिक करेंगे एंड सोलरिस यूज कर रहे हैं तो आप लोग यहाँ सोलरिस पे क्लिक करेंगे। तो बेसिकली मैं विंडो कंप्यूटर यूज कर रहा हूँ तो मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ विंडो होस्ट पे क्लिक कर रहा हूँ। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे मैंने विंडो होस्ट पे क्लिक किया एंड उसके बाद आप लोग यहाँ देख सकते हैं कि डाउनलोडिंग मेरा स्टार्ट हो गया। यहाँ आप डाउनलोड आइकन पे क्लिक करेंगे तो मैं क्या कर रहा हूँ एक यहाँ पे नया टैब ओपन कर ले रहा हूँ एंड यहाँ ट्रिपल डॉट पे क्लिक करता हूँ एंड यहाँ डाउनलोड्स पे क्लिक करता हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं कि जो Virtual Box का साइज है वो एक सौ पांच एमबी का है एंड ये मुश्किल से एक मिनट का टाइम लेगा। एक मिनट के अंदर ही आपके ये कंप्यूटर में डाउनलोड हो जाएगा। तो गाइज फिलहाल आप लोग देख सकते हैं कि Virtual Box मेरे कंप्यूटर में डाउनलोड हो गया। एंड अब हमें क्या करना है, अब हमें इसे अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करना है। तो इंस्टॉल करने के लिए आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि आपको यहाँ पे ये थ्री ट्रिपल डॉट दिखेगा, तो आप लोग इस थ्री ट्रिपल डॉट पे क्लिक करेंगे।
एंड उसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन दिख जाएगा शो इन फोल्डर का, तो आप लोग यहाँ पे शो इन फोल्डर पे क्लिक करेंगे। तो जैसे आप लोग यहाँ शो इन फोल्डर पे क्लिक करेंगे तो जो आपका फाइल एक्सप्लोरर है वो ओपन हो जाएगा। एंड उसके बाद आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि आप लोग यहाँ डाउनलोड सेक्शन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे आप लोग डाउनलोड सेक्शन पे क्लिक करेंगे तो आप लोग ये देख सकते हैं कि जो हमारा Virtual Box का सेटअप फाइल हमारे कंप्यूटर में डाउनलोड हुआ है वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। एंड अब हमें क्या करना है कि इस सेटअप फाइल को अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल करना है। तो इंस्टॉल करने के लिए आप लोग यहाँ क्या करेंगे कि जो Virtual Box का सेटअप फाइल है इस पर डबल लेफ्ट क्लिक करेंगे। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे मैंने इस पर डबल लेफ्ट क्लिक किया तो बेसिकली ये मेरे से परमिशन मांग रहा है, do you want to allow this app to make change to your device. Basically ये स्क्रीन पे रिकॉर्ड नहीं हो रहा है तो ये आपको दिखेगा नहीं। तो आप लोग इसको यहाँ पे क्या करेंगे कि इसको यस पे क्लिक कर देंगे। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे मैंने यस पे क्लिक किया तो यहाँ पे ये लिख दिया प्रिपेयरिंग टू इंस्टॉल, मतलब कि जो इसका इंस्टॉलेशन का प्रोसेस है उसको ये प्रिपेयर कर रहा है। एंड आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये लिखा हुआ आ गया welcome to Oracle VM virtual box 7.0.18 setup wizard. तो आप लोग इसको यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। एंड उसके बाद ये बोल रहा है कस्टम सेटअप, तो आप लोग इसमें भी कुछ नहीं चेंज करेंगे, जो जैसे है उसको वैसे ही रहने देंगे। एंड उसके बाद आप लोग यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। एंड फिर ये बोल रहा है वार्निंग नेटवर्क इंटरफेसेस, तो आप लोग इसको भी यहाँ यस पे क्लिक कर देंगे। एंड उसके बाद फिर ये बोल रहा है missing dependency Python core Win thirty two API, तो आप लोग इसको भी यहाँ यस पे क्लिक कर देंगे। एंड इसके बाद ये आपका लास्ट प्रोसेस है रेडी टू इंस्टॉलेशन। जैसे आप लोग इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे तो आपका इंस्टॉलेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। तो गाइज आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि इसको इंस्टॉल पे क्लिक कर देंगे। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने इंस्टॉल पे क्लिक कर दिया तो इसका जो इंस्टॉलेशन का प्रोसेस है वो स्टार्ट हो गया। एंड यहाँ पे आपको इसका स्टेटस दिख रहा है कि ये कितना देर का ये टाइम लेगा। तो बेसिकली Virtual Box को आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल होने में 15 से 20 सेकंड का टाइम लगेगा, तो आप लोग 15 से 20 सेकंड का इंतजार कर लेंगे। तो गाइज फाइनली आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे इसने लिख दिया Oracle VM virtual box 7.0.18 installation is complete, मतलब कि जो Virtual Box है वो मेरे कंप्यूटर में इंस्टॉल हो चुका है सक्सेसफुली। अब हमें क्या करना है, इसको ओपन करना है। तो ओपन करने के लिए आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि फिनिश पे क्लिक करेंगे। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने फिनिश पे क्लिक कर दिया। एंड जो आपका फाइल एक्सप्लोरर ओपन है पहले से, आप लोग इसको मिनिमाइज कर लेंगे। एंड जो आपका ये गूगल क्रोम भी ओपन है, आप लोग इसको भी मिनिमाइज कर लेंगे। तो गाइस देख सकते हैं कि जैसे मैंने फिनिश पे क्लिक किया तो जो Virtual Box है वो ऑटोमेटिकली मेरे कंप्यूटर में ओपन हो गया। मैं क्या कर रहा हूँ, फिलहाल इसको यहाँ से कट कर दे रहा हूँ। एंड इसके बाद आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि रिफ्रेश कर लेंगे। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे मैंने इसको यहाँ रिफ्रेश किया तो आप लोग नीचे ये देख सकते हैं कि जो Virtual Box का शॉर्टकट की है वो मेरे कंप्यूटर के होम स्क्रीन पे आ गया है। अगर आपके ये कंप्यूटर के होम स्क्रीन पे नहीं आया है Virtual Box का शॉर्टकट की, तो आप लोग इसको ओपन करने के लिए क्या करेंगे कि आपको यहाँ नीचे सर्च का बटन दिखेगा, तो आप लोग यहाँ सर्च पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे टाइप करेंगे Virtual Box. तो आप लोग देख सकते हैं कि जैसे मैंने यहाँ पे वर्चुअल लिखा तो जो ओरेकल वीएम Virtual Box का जो ऐप है वो यहाँ पे आ गया है। तो अगर आपके कंप्यूटर में यहाँ पे शॉर्टकट की नहीं आया तो आप लोग इस तरीके से सर्च करके भी यहाँ ओरेकल वीएम Virtual Box पे क्लिक करके इसको ओपन कर सकते हैं। तो गाइज आप लोग देख सकते हैं कि मेरे कंप्यूटर में ओरेकल वीएम Virtual Box का जो मैंने ऐप डाउनलोड किया था वो इंस्टॉल हो गया एंड ये ओपन हो गया। तो गाइज़ आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरे कंप्यूटर में Virtual Box को मैंने डाउनलोड किया एंड इंस्टॉल भी कर लिया। एंड अगर आपको अब इसमें दूसरा कोई ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करना है, मतलब कि आप लोग चाहते हैं कि अपने कंप्यूटर में विंडोज सेवन, काली लिनक्स और उबंटू और जो भी अलग अलग ऑपरेटिंग सिस्टम है आप लोग यूज़ करना चाहते हैं Virtual Box में इंस्टॉल करके, तो सिंपली से आप लोग यहाँ न्यू पे क्लिक करेंगे एंड जो भी आपको दूसरा ऑपरेटिंग सिस्टम को इंस्टॉल करना है आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैंने आपको कंप्लीट प्रोसेस बता दिया कि हम लोग किस तरीके से अपने Windows 11 के कंप्यूटर में Virtual Box को डाउनलोड करेंगे एंड फिर उसको इंस्टॉल करेंगे। तो इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करता हूँ एंड अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप लोग मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।